ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, Healthy और यूनिक तरीके की breakfast recipe लेके आई हूँ। देखने में जितनी ये ब्यूटीफुल है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो hello friends, welcome to Hemanshi's world. आज मैं आपके लिए बहुत ही Healthy breakfast recipe लेके आई हूँ, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके लिए यहाँ पे देखिए लाल वाली मसूर दाल ले ली है आधा कप के करीब मैंने, और ये देखिए आधा कप से लिया है नाप के। मसूर दाल बहुत ज़्यादा Healthy होती है, प्रोटीन से भरपूर होती है, और इसके साथ ही नॉर्मल जो पीली वाली मूंग की दाल होती है ये भी आधा कप ली है। दोनों ही बहुत ही Healthy होती हैं, बच्चों से लेके बड़ों तक सबको ये खाना चाहिए। तो ये बहुत ही Healthy और टेस्टी breakfast बनने वाला है और साथ में बहुत ही कलरफुल बनेगा। इतना सुंदर है ना देखने में कि मैं क्या बताऊं, बच्चे मांग मांग के खाएंगे। तो ये दोनों धो ली है दालें मैंने अच्छे तरीके से, और इसके बाद इसको ज़्यादा देर नहीं भिगोना है, जल्दी से बन जाता है, सिर्फ पाँच से छः मिनट भिगोना है। इसमें थोड़ी सी मैंने डाल दी है दाना मेथी, इससे टेस्ट में भी अच्छा होगा और पचेगा भी अच्छे से। तो दो से तीन चुटकी डाली है। इसके बाद एक और Healthy इंग्रेडिएंट मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। यहाँ मैंने ओट्स लिए हैं, ये देखिए ये रोल्ड ओट्स हैं। इससे मैं बहुत सारी रेसिपीज़ बनाती रहती हूँ, बहुत ही Healthy होते हैं। Fibre कंटेंट ओट्स में बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, तो ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करने के लिए ओट्स बहुत हेल्प करते हैं, साथ ही मल्टीविटामिन से भरपूर होते हैं। और जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं, ये देखो बातें करते करते डालते हो ना तो यही होता है। तो आधा कप के करीब हमें ओट्स डालने हैं। यहाँ मैं रोल्ड ओट्स का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप क्विक वाले जो छोटे वाले ओट्स होते हैं नॉर्मली जो मिलते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ये रोल्ड ओट्स ख़रीदने हैं जो कि बहुत ज़्यादा Healthy हैं और वेट लॉस में आपकी बहुत मदद करेंगे, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हो, मैंने परचेज लिंक डाला है। नहीं तो अगर आप youtube पे देख रहे हो तो ऊपर मैंने टैग कर दिया है। इनको थोड़ी देर भिगोया है, ज़्यादा देर नहीं भिगोया है। इसके बाद इसमें अदरक, लहसुन और एक बीटरूट डाला है। बीटरूट आयरन कंटेंट में बहुत ज़्यादा हाई होता है। काफ़ी सारे बच्चे बीटरूट ऐसे खाना पसंद नहीं करते हैं, अगर आप उनको नॉर्मली खिलाओगे, इस तरीके से कलरफुल तरीके से खिलाओगे ना तो वो ज़रूर खा लेंगे। और इससे ज़्यादा बीटरूट का टेस्ट नहीं आता है, बस उसका न्यूट्रिएंट्स आएगा और उसका कलर आएगा इससे। तो ये देखो टेस्टी भी हो गया, Healthy भी हो गया और आपके बच्चे खा भी लेंगे, इसको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। इसको भी थोड़ी देर हमको पाँच मिनट छोड़ना है। इसमें नमक डालेंगे एक चम्मच और एक चम्मच चीनी डालेंगे। साथ ही वन फोर्थ कप के करीब इसके अंदर मैं बेसन डाल रही हूँ। बेसन भी न्यूट्रिएंट्स में हाई है, प्रोटीन रिच होता है, breakfast में आपको ज़रूर खाना चाहिए। इसके बाद थोड़े से चिली फ्लेक्स डाले हैं टेस्ट को इम्प्रूव करने के लिए। दाल को हमने सिर्फ दस मिनट के लिए भिगोया था, ज़्यादा देर नहीं, पाँच से दस मिनट भिगोगे ना तो बहुत सही से बन जाएगी आपकी, ये बहुत जल्दी भीग जाती है दाल। इसके बाद एक इनो का पैकेट डाला है और इसको मिक्स कर लेंगे और ये आपका बैटर तैयार है। इससे आप डोसा बना सकते हो, इडली बना सकते हो, इससे उत्तपम बना सकते हो, तो बहुत ही टेस्टी है। चीला बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी है, Healthy है। तो आज मैं इससे जो है चीला बनाने वाली हूँ। क्रिस्पी बनेगा और बहुत पतला बनाऊंगी मैं, बहुत ज़्यादा मोटा चीला नहीं बनाऊंगी। तो थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने तवे पे और इसके बाद ये हम हमारा बैटर डाल देंगे। इसको आप इंस्टेंटली यूज़ कर सकते हो। सिर्फ पाँच मिनट पीसने के बाद मैंने इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ा था और इनो डाला है ना, तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से बबल्स आ जाएंगे इसके अंदर। ये देखो, ये मैंने फैला दिया है, करीब से दिखाती हूँ, देखो कितना मस्त लग रहा है ना। इसके बाद नॉर्मल ग्रीन चटनी होती है ना, वो डाला है। आप कलर का कॉन्ट्रास्ट देखो कितना सुंदर लग रहा है। अब देखने में जो चीज़ सुंदर है, खाने में भी टेस्टी होगी डेफिनेटली। तो ये नॉर्मल मिंट पुदीना की चटनी है, मिंट वाली और कोरिएंडर की चटनी है, सारे मसाले वगैरह डाल के नॉर्मली बनाई है। और इसके ऊपर हम सिंपली पनीर कद्दूकस कर देंगे। पनीर भी वंस अगेन वेजिटेरियंस के लिए बहुत ही ज़्यादा हाई इन प्रोटीन है। और इसके ऊपर थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा पुदीना, मिर्ची, हरी मिर्ची वगैरह सब डाल देंगे। आप काली मिर्च भी डाल सकते हो। इसमें मैंने मिंट चटनी का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह शेजवान चटनी का भी यूज़ कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और फ्रेश टेस्ट वाला। इसके अंदर क्योंकि हमने चटनी का इस्तेमाल किया ना मिंट वाली, तो उससे फ्रेश टेस्ट आता है। और ये मेरा थोड़ा सा मास्टर शेफ स्टाइल का प्रेजेंटेशन है, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो I hope friends आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। बहुत ही Healthy, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लुकिंग चीला हमने बनाया है। I hope आपको बहुत पसंद आएगा और आप एक बार तो ज़रूर ट्राई करोगे। गर्मा गर्म अगर आपने इसे खा लिया तो आप देखो कितने सारे न्यूट्रिएंट्स हैं इसके अंदर, कितनी सारी हेल्थ है और देखने में कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है। बच्चे मांग मांग के खाएंगे। तो आप भी ये नाश्ते में ज़रूर बनाइएगा। लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।